Hello students, welcome to study Hindi. आज हम क्लास एट की मधुप हिंदी पाठमाला से पाठ नौ फुटबॉल को पढ़ने जा रहे हैं, जिसके रचनाकार डॉक्टर मनोज शर्मा जी हैं। बात करें डॉक्टर मनोज शर्मा की तो डॉक्टर मनोज शर्मा का जन्म उधमपुर में हुआ था। इनकी शिक्षा दीक्षा श्रीनगर से संपन्न हुई थी। इन्होंने डोगरी भाषा और उर्दू भाषा में कई एकांकी और कहानियाँ लिखी हैं, जिनका अनुवाद भी किया गया। इनकी पुस्तक पंद्रह कहानियाँ को सन 2010 का साहित्यिक अकादमी पुरस्कार प्राप्त हुआ है। तो चलिए अब हम कहानी को पढ़ते हैं। उन दिनों मेरा तबादला श्रीनगर हुआ था। मेरी पत्नी और मेरे दोनों बेटे भी मेरे साथ श्रीनगर आए हुए थे। उन्हीं दिनों मेरे बेटे का, जो छठी कक्षा का छात्र, जन्मदिन आ गया। एक दिन मैंने उससे पूछा, तुम्हें अपने जन्मदिन पर क्या चाहिए? उसने एकदम कहा, बैट और बॉल। यह सुनते ही मेरे छोटे बेटे ने भी कहा, मुझे भी बैट और बॉल चाहिए। अच्छा अच्छा, कल शाम तुम दोनों को बाज़ार ले चलूँगा, मैंने वादा किया। तो लेखक यहाँ कहते हैं कि उनका तबादला यानी कि पोस्टिंग श्रीनगर में हुआ था और उनके दो बेटे थे, जिनमें से एक जो छोटा बेटा था उनका जन्मदिन आ गया था और बेटों ने कहा कि उन्हें बैट और बॉल चाहिए। और यह सुनते ही जो लेखक है उन्होंने कहा कि उन्होंने वादा किया अपने बच्चों से कि वे अपने बच्चों को बाज़ार ले चलेंगे। श्रीनगर में यह मेरी पोस्टिंग थी। मैं दुकानों और बाज़ारों के बारे में अधिक जानता ना था। दूसरे दिन मैंने अपने बचपन के दोस्त मदन से खेल के सामान वाली दुकानों के बारे में पूछताछ की। उसने कहा, बटशाह चौक से माइसोमा बाज़ार में घुसते ही दाहिने हाथ की दूसरी गली में अमीन के खेलों के सामान की दुकान है, बच्चों के लिए वहाँ सभी कुछ मिल जाता है। फिर वह थोड़ा सा रुका और हंसते हुए कहने लगा, तुम्हें याद है वो मोहम्मद अमीन, जब हम नवीं या दसवीं के छात्र थे तो परेड ग्राउंड में उसका कोई भी मैच नहीं छोड़ते थे। लेखक की यह श्रीनगर में पोस्टिंग थी और वह यहाँ के बारे में अधिक नहीं जानता था, यहाँ के दुकानों बाज़ारों के बारे में नहीं जानता था। तो उसने यहाँ उसके रहने वाले एक दोस्त मदन से पूछताछ की दुकानों के बारे में, और मदन ने बताया कि बटशाह चौक से माइसोमा बाज़ार में घुसते ही दाहिने हाथ की दूसरी गली में अमीन के खेलों के सामान की दुकान है, वहाँ बच्चों के लिए सब कुछ मिल जाता है। और फिर वह थोड़ा सोच कर कहने लगा कि अरे तुम्हें याद है, यह वही अमीन है जिसका मैच देखने के लिए हम परेड ग्राउंड में जाते थे और उसका एक भी मैच नहीं छोड़ते थे।
मैं याद करने लगा। वह फिर बोला, यार तुम तो फुटबॉल खेलते थे, तुम कहते नहीं थे एक दिन मैं भी अमीन की तरह सिर्फ जम्मू कश्मीर का ही नहीं सारे हिंदुस्तान का टॉप का खिलाड़ी बनकर दिखाऊंगा। कुछ याद आया? मुझे सभी कुछ याद आ गया। औसत कद का चौड़ा भारी सा अमीन लेफ्ट आउट पोजीशन पर खेलते हुए जब गेंद के पीछे भागता था तो सारे दर्शक में शोर की एक लहर उठ जाती थी। जब लेखक के दोस्त लेखक को अमीन के बारे में बताते हैं तो पहले तो लेखक को उसे याद नहीं आता, लेकिन बाद में जब वो कहते हैं कि याद है तुम पहले कहते थे कि तुम भी अमीन के तरह जम्मू कश्मीर का ही नहीं बल्कि हिंदुस्तान का टॉप का प्लेयर बनकर दिखाओगे, तब लेखक को याद आ जाता है अमीन और वो अमीन के बारे में सोचने लगते हैं। औसत कद का चौड़ा भारी सा अमीन लेफ्ट आउट पोजीशन में खेलता था और जब वह बॉल के पीछे भागता था तो दर्शकों में शोर की लहर उठ जाती थी। कहने का मतलब है कि लेख अमीन उस समय बहुत ही चर्चित खिलाड़ी था। सभी में एक जोश, एक उम्मीद उभरती थी कि अब ज़रूर कुछ ना कुछ होगा। वह फुटबॉल को लेकर दूसरी तरफ के खिलाड़ियों को चकमा देकर उनमें से तीर की तरह निकलता था तो मेरे अपने रोएं खड़े हो जाते थे। दिल तेज़ी से धड़कने लगता था और सांस रुकती सी प्रतीत होती थी। और कभी जो वह गोल कर देता तो सिर्फ मैं ही नहीं सब लोग ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लगते थे और फिर लगातार शोर और तालियां। हमारी टीम के बाकी के खिलाड़ी कभी उसे गले लगाते, कभी कंधों पर उठा लेते। लेखक आगे याद करते हुए कहते हैं कि जब भी बॉल अमीन के पास आती थी तो लोगों में जोश और उम्मीद उभरती थी और उन्हें लगता था कि अब कुछ ना कुछ ज़रूर होगा। और वह दूसरों दूसरे जो ओपोनेंट टीम है उसको चकमा, उनके खिलाड़ियों को चकमा देते हुए तीर की तरह निकलते थे। उसे देखकर लेखक के रोएं खड़े हो जाते थे और दिल उनका धड़कने लगता था, सांस रुकती सी प्रतीत होती थी। और अगर वह जो गोल कर देते तो लोग ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लगते, खुशी हो खुश होते, शोर करते, तालियां बजाते और उनके जो खिलाड़ी हैं, उनके जो टीममेट्स हैं, उन्हें उसे कभी अमीन को गले लगाते और कभी-कभी उन्हें कंधे पर उठा लेते थे। फिर ग्यारहवीं क्लास में आते आते पढ़ाई के कारण फुटबॉल छूट गया। इंजीनियरिंग की सीट पर नज़र थी, वह मिल भी गई। इंजीनियरिंग कॉलेज में भी नौवीं दसवीं क्लास में आने वाला फुटबॉल का वह नशा मेरे दिमाग में कभी नहीं आया। अब तो फुटबॉल को किक लगाए भी पता नहीं कितने बरस बीत गए हैं। आगे लेखक कहते हैं कि नौवीं दसवीं तक उनकी दिलचस्पी फुटबॉल की तरफ थी, लेकिन ग्यारहवीं तक आते आते पढ़ाई के कारण उनका फुटबॉल खेलना छूट गया। और क्योंकि उनकी नज़र इंजीनियरिंग के सीट पर थी, मतलब वो इंजीनियरिंग करना चाहते थे, तो जिसकी वजह से उनका जो फुटबॉल का नशा जो है उनके दिमाग से अब उतर रहा था धीरे धीरे। और आज देखते ही देखते इतने साल बीत गए और इतने सालों में आज तक लेखक ने फुटबॉल पर किक नहीं लगाई है। कहने का मतलब है कि दसवीं के बाद उन्होंने फुटबॉल खेलना बिल्कुल ही छोड़ दिया। दूसरे दिन मैं अपने दोनों बच्चों को लेकर माइसुमा बाज़ार में गली में घुसकर अमीन की दुकान ढूंढ रहा था। मैं गली के बीचों बीच पहुंचा तो मेरी नज़र एक दुकान के बाहर लटके हुए दो फुसफुसे और पिचके हुए फुटबॉल और एक बैट पर पड़ी। यह अमीन की दुकान तो नहीं हो सकती, यही सोचकर मैं आगे बढ़ता गया। दुकान के पास पहुंचकर मैंने एक बार फिर सरसरी नज़र से देखा। बाहर एक पुराने मटमैले से बोर्ड में लिखा हुआ था, अमीन स्पोर्ट्स स्टोर। दूसरे दिन लेखक के दोस्त ने जिस बाज़ार के बारे में, अमीन की दुकान के बारे में बताया था, लेखक वहाँ गए और उसे ढूँढने लगे। जब वह गली के बीचों बीच पहुँचे तो उन्हें, उनकी नज़र बाहर लटके दो फुसफुसे और पिचके हुए फुटबॉल पर और एक बैट पर पड़ी। यह देखकर उन्हें लगा कि यह अमीन की दुकान तो नहीं हो सकती, लेकिन जब उन्होंने ध्यान से देखा तो उन्होंने पाया कि दुकान के बाहर एक बोर्ड, मटमैला सा बोर्ड पड़ा हुआ था जिसमें लिखा था अमीन स्पोर्ट्स स्टोर। आओ बच्चों, यहाँ देख लेते हैं, नहीं तो फिर किसी और दुकान पर चलेंगे। यह कहते कहते मैं दुकान की सीढ़ियों पर कदम बढ़ाए। मेरे पीछे पीछे मेरे बच्चे भी बेमन से आ गए। दुकानदार अखबार पीछे फेंक कर खड़ा हो गया, मुझसे नज़र मिलाकर कहने लगा, आइए जी, बताइए क्या खिदमत करूँ? बैट बॉल, मेरा छोटा बेटा तपाक से बोला। तो लेखक अपने बच्चों के साथ उस दुकान के अंदर गए। शायद बच्चों को यह लग रहा था कि इस दुकान में उनके खेल का सामान नहीं मिलेगा। जब वे लेख जब लेखक दुकान के अंदर गए तो अखबार पीछे फेंक कर जो दुकानदार है वह सामने खड़ा हो गया और कहने लगा कि बताइए क्या खिदमत करूँ? और लेखक के छोटे बेटे ने कहा कि हमें बैट और बॉल चाहिए। अभी दिखाता हूँ, आजकल तो सभी क्रिकेट के शौकीन हैं, कहकर वह दुकान के पिछले हिस्से में चला गया, जहाँ एक कोने में कई बैट दीवारों के सहारे टिके हुए थे। दुकानदार ने खाकी रंग का पुराना सा लेकिन साफ खान सूट पहना हुआ था। उसके पाँव में नायलॉन की चप्पलें थी। दाढ़ी के काफ़ी बाल सफ़ेद थे। उसका आधा सर गंजा था। मैं मन में सोच रहा था कि यही अमीन है? नहीं, यह नहीं हो सकता। वक्त भी आदमी को इतना नहीं बदल सकता। लेखक के छोटे बेटे द्वारा बैट बॉल कहने पर अमीन ने कहा, आजकल तो सभी क्रिकेट के शौकीन हैं। और यह कहकर वह दुकान के पिछले हिस्से में चला गया जहां पर बैट और बॉल रखे हुए थे। लेखक ने दुकानदार को देखा। दुकानदार ने खाकी रंग का पुराना सा खान सूट पहना हुआ था, पाँव में चप्पलें थी, दाढ़ी के काफ़ी बाल सफ़ेद थे, आधा सर गंजा था। लेखक यही सोचने में सोच में पड़ गए कि यह वही अमीन है? नहीं नहीं, यह नहीं हो सकता। फिर वो सोचते हैं कि वक्त भी आदमी को इतना भी बदल सकता है क्या?
यह लीजिए, साइज़ देख कर लीजिएगा। यह कहकर उसने तीन चार बैट काउंटर पर रख दिए। दोनों बच्चे बैटों पर झपट पड़े और एक एक बैट को पकड़ पकड़ कर आपस में खुसुर फुसुर करने लगे। मैंने पूछ ही लिया, माफ़ कीजिएगा, क्या आप पुराने फुटबॉलर अमीन साहब तो नहीं हैं? मैं ही अमीन हूँ, फरमाइए। अमीन ने बैट और बॉल लाकर काउंटर पर रख दी और बच्चे उस पर झपट पड़े और आपस में खुसर फुसर करने लगे। लेकिन लेखक के मन में यही सवाल था कि क्या ये वही अमीन है? उन्होंने पूछ ही लिया कि माफ़ कीजिएगा, क्या आप पुराने फुटबॉलर अमीन साहब तो नहीं हैं? तो इसमें दुकानदार कहता है कि हाँ, मैं ही अमीन हूँ, फरमाइए। मैंने कहा, दरअसल आप मुझे नहीं जानते, पर वह स्कूल के दिनों में मैं आपका हर मैच देखता था। 1975 में रेलवेज के साथ जम्मू कश्मीर का जो मैच हुआ था वह तो मैं कभी नहीं भूल सकता। अमीन का चेहरा दमकने लगा। मैंने उस मैच में तीन गोल किए थे, तीनों फील्ड से पहले हाफ में। हम दो गोल पीछे थे। वल्लाह क्या मैच था। कहता कहता वह रुक गया। तो यहाँ लेखक कहते हैं कि दरअसल अमीन जी आप मुझे नहीं पहचानते, लेकिन मैं बचपन में आपके सारे मैच देखता था और जो 1975 में रेलवे और जम्मू कश्मीर के साथ मैच हुई थी वह भी मैं कभी नहीं भूल सकता। तो यह सुनकर अमीन खुश अमीन खुश हुआ और उसने कहा, उसने बात को आगे कहा कि मैंने उस गोल में, उस मैच में तीन गोल किए थे और बहुत ही अच्छा मैच था वह। और यह कहता कहता वह रुक गया। अमीन चाचा, एक डेढ़ रुपये वाली कॉपी और दो पेंसिल दीजिए। एक कश्मीरी बच्चा दुकान पर चढ़कर सामान मांग रहा था। बच्चे ने रुपये दिए। अमीन ने सामान उसे पकड़ा कर पूछा, कुछ और चाहिए? बचे हुए पैसों से चॉकलेट और टॉफ़ी दे दीजिए। अच्छा, कहते हुए अमीन ने एक मर्तबान से टॉफ़ी निकालकर काउंटर पर रखी और गिनने लगा। यह लो, तीन और दो पाँच। बच्चा सामान लेकर चला गया। गली में जाते हुए मैं उसे देखता रहा। इसी बीच एक कश्मीरी बच्चा आता है और अमीन से एक डेढ़ रुपये वाली कॉपी और दो पेंसिल मांगता है। अमीन यह उसे दे देता है। साथ ही बचे हुए पैसे की वह टॉफ़ियाँ, चॉकलेट और टॉफ़ियाँ मांगता है और अमीन यह भी मर्तबान से निकाल कर उसे दे देता है। बच्चे को यह कॉपी, पेंसिल और चॉकलेट लेकर जाते हुए लेखक जो है वो देखते रहते हैं। फिर अमीन मुझे देखकर कहने लगा, सिर्फ खेलों का सामान इस गली में बेचकर घर नहीं चल सकता। क्या करे, घर का खर्चा चलाने के लिए ये सभी कुछ रखना पड़ता है। मुझे बड़ा अजीब सा लग रहा था। वह अमीन जिसके साथ कितने ही लोग और लड़के हाथ मिलाने के लिए होड़ लगाते थे, आज वह उन्हीं हाथों से कुछ पैसों की टॉफ़ियाँ गिन रहा था।
अमीन कहते हैं कि केवल खेलों का सामान ही इस गली में बेचकर घर नहीं चल सकता, जिसकी वजह से उन्हें अन्य सामान भी रखना पड़ता है। लेखक को यह सब देखकर सुनकर अजीब लग रहा था, क्योंकि यह वही अमीन थे जिसे हाथ मिलाने के लोगों में होड़ मची रहती थी। वही अमीन आज कुछ पैसों की टॉफियाँ गिन रहा था। मैंने अब दुकान के पिछले हिस्से में दो बैट पसंद किए और काउंटर पर आकर पूछा, ये दोनों ठीक है ना? उसने बच्चों से पूछा, बेटा बॉल लेदर का चाहिए या कॉर्क का? उत्तर मैंने दिया, लेदर के बॉल ही ठीक रहेंगे, एक सेट विकेटों का भी दे दीजिए। इसके अलावा दो जोड़ी बैटिंग वाले दस्ताने और दो जोड़ी लेग पैड भी दे दे, दोनों के पास पूरा पूरा सेट हो जाएगा, मैंने अमीन से कहा। हमारे बच्चों में क्रिकेट का कितना शौक़ है, फुटबॉल में तो बच्चे दिलचस्प बच्चों की दिलचस्पी ही ख़त्म होती जा रही है, कहता हुआ अमीन पीछे सामान लेने चला गया। लेखक ने बच्चों के लिए दो बैट पसंद किए और जब अमीन ने पूछा कि बेटा बॉल लेदर का चाहिए या कॉर्क का, तो लेखक ने कहा कि लेदर के ही ठीक रहेंगे। साथ ही एक सेट विकेट का और दो जोड़ी बैटिंग वाले दस्ताने और दो जोड़ी लेग पैड भी लेखक ने मंगवाया, जिससे कि बच्चों का सेट जो है क्रिकेट सेट पूरा हो जाएगा। अमीन ने कहा, इस पर अमीन ने कहा कि क्रिकेट का कितना शौक़ है आजकल के बच्चों पर, फुटबॉल पर तो उनकी दिलचस्पी ही ख़त्म होती जा रही है। यह कहता हुआ वह पीछे सामान लेने चला गया। अब अमीन हमारा सारा सामान पैक कर रहा था। मैंने वक्त गुजारने के लिए पूछा, मैंने तो सुना था आप बंगाल की किसी टीम में चले गए हैं। हाँ, दो तीन साल मैं क्लब में भी खेला, एक प्राइवेट फर्म में नौकरी भी मिल गई। मैं सिर्फ फर्म की टीम में खेलता था और कुछ ना करता था। फिर हमेशा की तरह नए लड़के नए जोर शोर के साथ पुराने खिलाड़ियों को पीछे ढकेलते हुए आगे आ जाते हैं। अब हम पुराने हो गए हैं, खेल गया, नौकरी गई, पैसे गए, शोहरत भी चली गई। वह बोलते बोलते उदास हो गया। फिर कहने लगा, शुक्र है यह बुज़ुर्गों की पुरानी दुकान थी तो गुजारा हो जाता है। अमीन अब लेखक के सामान को पैक कर रहा था तो लेखक ने पूछा कि मैंने तो सुना है आप बंगाल की किसी टीम में चले गए हैं। तो अमीन इस पर कहता है कि हाँ, दो तीन साल में क्लब में खेला, उसके बाद मुझे प्राइवेट फर्म में नौकरी मिल गई, वहाँ बस वे फुटबॉल खेलते थे। फिर जैसे कि हमेशा की तरह नए लड़के ज़ोर शोर से आगे आने लगे और पुराने खिलाड़ियों को पीछे ढकेलते हुए आगे बढ़ते गए और अब अमीन पुराने हो गए हैं और अमीन के खेल के अमीन के खेल के साथ साथ उसकी नौकरी भी चली गई, उसके पैसे भी गए, शोहरत जो भी थी वो सब चली गई। यह बोलते बोलते अमीन उदास हो गया और फिर कहने लगा कि शुक्र है कि हमारे बुज़ुर्गों की यह पुरानी दुकान थी जिसके कारण जिसके द्वारा उनके घर का गुजारा हो जाता है। उसने मेरा सामान पैक किया, फिर बोला, आप ज़रा रुकिए, मैं अभी आया। यह कहकर वह भीतर चला गया। जब वह बाहर आया तो हाथ में एक फुटबॉल था। उसने उसमें हवा भरी और फिर हाथ से उसे फर्श पर टप से उछालकर जांचने लगा। मुझे लगा वह हमें भूलकर खुद फुटबॉल खेलने लगा है। फिर उसने फुटबॉल को ऊपर उछालकर कैच किया और हाथ में पकड़ लिया। फिर हंसकर बोला, यह बिल्कुल ठीक है। अब फुटबॉल को हाथ में लेकर साफ कर रहा था। फिर भी तसल्ली ना हुई तो वह अपनी कमीज के अगले हिस्से के कोने के साथ बड़े प्यार से फुटबॉल रगड़ने लगा, जैसे पालिश कर रहा हो। जब लेखक का सामान पैक हो गया तो अमीन ने लेखक को ज़रा रुकने के लिए कहा। वह भीतर गया और एक फुटबॉल लेकर आया। उसमें हवा भरी और टप से उसे उछालकर जांचने लगा और खुद उससे खेलने लगा। उसके बाद फिर हंसकर बोला कि यह बिल्कुल ठीक है। उसके बाद जब उससे तसल्ली ना हुई तो फिर वह उसे साफ़ करने लगा। वह अपने कमीज से भी उसे साफ़ करने लगा और ऐसा लग रहा था उसे देखकर जैसे कि वह फुटबॉल की पालिश कर रहा हो। जब वह साफ कर चुका तब उसके हाथों में काला सफ़ेद फुटबॉल सच में बड़ा चमक रहा था। यह फुटबॉल बच्चों के लिए मेरी तरफ से कहते हुए उसने फुटबॉल मेरे हाथ में पकड़ा दिया। वह कह रहा था, आपके घर में पड़ा रहेगा तो बच्चे कभी कभार इसके साथ भी ज़रूर खेलेंगे। मैंने कहा, आप मेहरबानी करके इसके भी पैसे लगाइए। फुटबॉल को साफ़ करने के बाद अमीन ने उस फुटबॉल को लेखक के हाथ में पकड़ा दी और कहा कि यह आपके बच्चों के लिए मेरी तरफ से, अगर ये आपके घर में पड़ा रहेगा तो बच्चे कभी कभार इसके साथ भी खेल लिया करेंगे। पर लेखक ने कहा कि नहीं नहीं, आप इसके भी पैसे लगाइए। ना, यह मेरी ओर से है, बाकी सामान के पूरे पैसे लूँगा। यह कहकर वह सामान का बिल बनाने लगा, पर बीच बीच में बोलता जा रहा था, आजकल फुटबॉल कोई छोटा खेल नहीं है साहेब, खिलाड़ी अच्छा हो तो सब कुछ है, पैसा है, इज्जत है, शोहरत है, नाम है। कहते कहते वह थोड़ी देर के लिए चुप हो गया। फिर कहने लगा, आप मेरी ओर ना देखें, हमारी बात अलग थी, हमारा वक्त दूसरा था। यह लीजिए आपका बिल। उसने बिल मेरे आगे कर दिया। मैंने पैसे देते हुए उससे पूछा, आप अकेले ही दुकान पर बैठते हैं, मुश्किल तो नहीं आती, आपका बेटा क्या कर रहा है? तो फुटबॉल के लिए लेखक ने कहा कि नहीं नहीं, आप इसके लिए भी पैसे लगाइए, लेकिन इस पर अमीन कहता है कि ना, ये मेरी ओर से है आपके बच्चों के लिए और बाकी सामान का जो है मैं उसका पूरा बिल लूँगा। तो इस पर यह कहने के बाद वह बिल बनाने लगा और कहने लगा कि आजकल फुटबॉल भी कोई छोटा खेल नहीं है, अगर खिलाड़ी अच्छा है तो उसमें फुटबॉल में पैसा भी है, इज्जत भी है और शोहरत भी है, नाम भी है। यह कहते कहते वह चुप हो गया। फिर वो कहने लगा कि मेरी ओर ना देखे, मेरा वक्त दूसरा था, यह वक्त जो है वो दूसरा है।
और अमीन ने बिल लेखक के आगे कर दिया। लेखक ने पूछा कि आपका बेटा क्या कर रहा है? उसके मुंह पर एक रौनक सी आ गई। वह कहने लगा, आपने फुटबॉल में शौकत का नाम तो सुना ही होगा, कलकत्ते के स्पोर्टिंग क्लब की तरफ से खेलता है। वह मेरा बेटा है। मुझे पूरा यकीन है कि वह हिंदुस्तान की अगली लाइन में स्ट्राइकर होगा। मेरे बच्चों ने अपना सामान उठा लिया था। पैसे देकर मैंने अपने आप अपना दायां हाथ सामान से मुक्त करके उसकी ओर बढ़ाया। उसने बड़ी गर्मजोशी के साथ हाथ मिलाते हुए कहा, अच्छा खुदा हाफिज़। लेखक के द्वारा अमीन के बेटे के बारे में पूछने पर अमीन के चेहरे पर रौनक सी आ गई और कहने लगा कि आपने फुटबॉल में शौकत का नाम तो सुना ही होगा, जो कलकत्ता के स्पोर्टिंग क्लब की तरफ से खेलता है, वही मेरा बेटा है। और अमीन को यह पूरा यकीन है कि वह एक दिन हिंदुस्तान के लिए स्ट्राइकर के रूप में भी खेलेगा। और यह बातचीत हो चुकने के बाद लेखक के बच्चे अपना सामान उठा लेते हैं और लेखक भी अपने पैसे को देकर अपना दायां हाथ को सामान से मुक्त करके उनसे हाथ मिलाते हैं अमीन से, और गर्मजोशी के साथ हाथ मिलाते हुए अमीन कहते हैं, खुदा हाफिज़। और इसी तरह यह पाठ समाप्त हो जाती है। इस पाठ में हमने जाना कि हमारे देश में क्रिकेट जो है वो अन्य खेलों की तुलना में बहुत अधिक लोकप्रिय है और उसे सभी ही पसंद करते हैं, सभी क्रिकेट को महत्व देते हैं और उतना किसी अन्य खेल को वे नहीं देते हैं महत्व। वैसे ऐसा नहीं है कि अन्य खेलों में जो खिलाड़ी हैं वो प्रतिभावान नहीं है, वो हैं, लेकिन खेल अधिक लोकप्रिय ना होने के कारण वह जो खिलाड़ी है वो गुमनामी के अंधेरों में खो जाते हैं। साथ ही जो प्रतिभावान जो खिलाड़ी हैं हमारे देश के, उनको अन्य देशों के लिए खेलना पड़ता है। तो हमें चाहिए कि क्रिकेट जैसे ही हम दूसरे खेलों को भी देखें, उनको भी महत्व दें, उनको भी पसंद करें। तो संक्षेप रूप में यह पाठ हमें यह सिखाता है कि क्रिकेट के अलावे हमें अन्य खेलों के प्रति भी रुचि जगानी चाहिए। नए खिलाड़ियों के साथ-साथ पुराने खिलाड़ियों को भी उतना ही सम्मान देना चाहिए ताकि वे अमीन जैसे ना बन जाएं। अपने समय में वे भी एक बेहतरीन खिलाड़ी थे, हमें यह नहीं भूलना चाहिए। साथ ही यह पाठ हमें परिस्थितियों के अनुरूप स्वयं को ढालने की भी सीख देती है, जैसा कि अमीन के साथ हुआ जब वह बूढ़ा होने लगा, खेल तो गया गया, नौकरी गई, शोहरत गई, लेकिन उसके बुजुर्गों की पुरानी दुकान थी जिसको चलाकर ही उसने अपने परिवार का और अपने जीवन का निर्वाह किया। तो यह थी फुटबॉल कहानी। उम्मीद है कि आपको यह कहानी समझ में आ गई होगी। तो मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you, thank you for watching.